Capital Smart City Overseas East Sector J इस वक्ट development की सूर्थेहाल क्या है as of October 2023 इस वीडियो में actual site footage प्लस Google Earth location की मदद से मैं तमाम चीज़े आपको details से explain कर दूँगा कि कौन सा पार्ट कितना develop हुआ है In general अगर हम Overseas East Sector J की बात करें तो तक्रीबन 95% area ऐसा है जो developed or possessionable है 5% area ऐसा है कि जिसमें भी थोड़ सी litigation बाकी है और वान development होना बाकी है अगर हम बात करें in general तो यहां पे आपको दो side पर linear park मिलता है sector J के और एक side पर इसके one capital residence apartments है और सामने वाली side पर 156 street wide main boulevard है अगर हम बात करें इसमें sizes of plot की कि साइज के plot यहां पे available है तो यहां पे आपको एक किनाल और दो किनाल के plots मिल जाते है एक किनाल का plot का size यहां पे 50-90 square yards में बात करें तो 500 गज अगर हम मरलों में बात करें तो 20 मरला दो किनाल के plot की बात करें तो 75 by 120 यानि 75 into 120 square yards में बात करें 1000 square yard और मरलों में बात करें तो 40 मरला एक street ऐसी है जो reserved है for through canal plots बाकी तमाँ के तमाँ plots इसमें एक canal की हैं J block के बिल्कुल सामने आपको जो linear park है जो इस वक्त मकमल operational है मकमल ready हो चुक है आपको नजर आ रहा है फाइदा यह है कि J park में घर बनाने का कि J block की बहुत limited सी street है 4 streets हैं, 2 lanes हैं इस जगा पे जब घर होगा आपको बना होगा तो आपके walking distance पे आपको J block सामने आपको school मिल जाता है आपके बिल्कुल चंद streets के फासले पे आपको masjid मिल जाती है और वैसे भी block के दो side से park है एक park society के block के अंदर है तो overall J block इस लहाँ से location wise अच्छा है एक तो number of plots काम है दूसरा कि जो plot sizes हैं यहाँ पे वो बड़े size के plots हैं यहाँ पे याँ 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 आपको जो घर नज़र आएंगे वो काफी अच्छी elevation के साथ एक ही तरस में नज़र आएंगे तो यह एक positive point है J block का इन जनरल हम J block के location की बात करें तो location भी बहुत अच्छी है क्योंकि interchange से overseas east का जो सबसे नज़र की block है that is overseas east sector K जो इसके बिलकुल साथ adjacent है तो sector K और sector J की location interchange के point of view से काफी ज्यादा close है याँ आपको interchange से काफी easy access मिलती है second point is कि इसके एक block बात याँ एक sector बात आप sector K क्रॉस करें तो back side पे golf course है तो amenities वाइस देखा जाए है हमने explain किया कि sector J की amenities में दो side पे आपकी main boulevard है एक side में बुलेवर्ड है दो side पे linear park है और तीसरी side पे high-rise apartments आते हैं तो high-rise apartment के साथ एक मरकज भी है तो मरकज तक access होगी linear park तक access होगी उसके लवा main road तक access होगी तीनों point से J block की location काफी prime बनती है बाकी J block के अंदर इस वक जो है वो 100% possession available है सिवाए चंद plots के जो main road के साथ आते हैं लेकिन कुछ litigation असमें वो later stage पे clear हो जाएगी बाके जितने plots बचते हैं उनमें 95% कहलेंगे 95% plot ऐसे हैं जिसका आप सुबा चाहिए तो possession ले सकते हैं तो यह J block एक positive बात है कि यहां पर properties आपको बिल्कुल ready मिलती हैं एक और सवाल जो member के तरफ से पूछे जा रहा था वा सवाल यह था कि capital smart extension को भी RDA के operation में गिराने की बात की गई है तो capital smart extension क्या issue है basically capital smart कि किसी भी site पर capital smart के चे ब्लॉक्स है आप overseas east देख लेएं overseas central देख लेएं overseas prime one देख लेएं executive block देख लेएं overseas central हार्मीपार्ग देख लेएं overseas east हार्मीपार्ग ब्लॉक्स देख लेएं यह बाकि जो districts हैं लमाय डिस्टिक हो गया उसके बाद सिलिकॉन भी ले जा है उसके लावा आपका different districts हैं किसी district में RTA कोई operation के नामों निशान नजर नहीं आता हाँ चक्री रोड के ओपर capital smart के एक ब्रेंडिंग के लिए एक बड़ी कहलें के billboard लगा वा था उस billboard के ओपर जो skin लगी वी थी यानि billboard के ओपर ब्रेंडिंग वी थी उसकी एक तस्वीर चल रही है social media पर कि जिसको फाड़ा जा रहा है otherwise इसके लावा capital smart के साइट पे किसी किसम का action नहीं हुआ मैं एकसर बात करता हूँ कि capital smart के का जो project है यह 100% safe है वो इसलिए capital smart के project के जो owner है जाई साब इन्होंने past में पाकिस्तान के civil side पे देखे हैं तो बहुत बड़े-बड़े project जो है deliver करके दी हैं in the past 75 years तो उस side पे civil government जो भी बनती है वो PTIO, PMLNO या PPPO किसी की भी government बनती है तो जाई साब is always in the good box तो इनके project पे किसी किसम का कोई action नहीं होगा second is establishment के बात करें जो मिलके सबसे powerful हलक है उसमें देखें तो तुमाम DHS के project इस company ने deliver की है चरल ले तो इसलिए किसी member को इस बात पर प्रेशान होने की ज़रूत नहीं है कि स्मार्टी के नाम पर कोई ऐसी बात आएगी